Hello students, तो आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ Newton's third law and one of the applications of it. Newton third law क्या था? To every action there is equal and opposite reaction. ये हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया था। तो आज इसकी एक एप्लीकेशन डिस्कस करेंगे एंड इस एप्लीकेशन के बेस हम एक न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे later on and some numerical related to Newton second law as well as impulse के ऊपर डिस्कस किए जाएंगे। Now students, apparent weight in a moving left. Apparent means क्या है? जो वेट अपीयर होता है, जो दिखता है कि ये इतना है, ये रियल वेट से कम भी हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है और उतना भी हो सकता है। कैसे, ये हम एक एग्जाम्पल के जरिए जान पाएंगे। तो इसमें तीन केसेस हैं। पहला केस क्या बनता है? When the left is stationary और मूविंग विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो स्टूडेंट, एक पर्सन है एंडरसन, ये वेइंग मशीन के ऊपर खड़ा है जो वेट को मेजर करती है, ये तो आपने देखी होगी। अब ये जो वेइंग मशीन है जिसके ऊपर एंडरसन खड़ा है वो एक लिफ्ट में पड़ी हुई है। तो पहले केस में क्या है, ऐसा हो सकता है लेफ्ट है जो वो रेस्ट में हो सकती है, विराम अवस्था में हो सकती है। और कौन सा केस है, और ये एक समान गति के साथ मूव करती है, मीन्स इसका जो वेग है वो कांस्टेंट रहता है। अब स्टूडेंट, जो वेइंग मशीन होती है जिसके ऊपर एंडरसन खड़ा है वो एक्चुअली क्या मेजर करती है? वो करती है रिएक्शन को मेजर, विपरीत बल कितना है, मीन्स उसका वेट कितना है, मीन्स वो रिएक्शन को मेजर करती है। Action by the Anderson, reaction by the weighing machine. Now students, Force on man due to reaction from the weighing machine R reaction, वो कितना होगा? वो होगा mass into gravity, mass into gravity. Weight नीचे को था बल, जो रिएक्शन किया गया है वो क्या है? ऊपर को, बाय द वेइंग मशीन। तो क्या है? Upward direction. मींस एंडरसन ने एक्शन किया, वेइंग मशीन ने रिएक्शन किया, वो रिएक्शन इक्वल है वेट ऑफ द एंडरसन, यही होता है। नाउ स्टूडेंट्स, आगे हम बात करते हैं एक्सेलरेशन कितनी होगी इस केस में। पहले केस में जब जो लेफ्ट है, एक तो केस हो, हो सकता है विराम अवस्था में, इसमें वेलोसिटी जीरो है, there is no change in the velocity, तो एक्सेलरेशन ऑटोमेटिकली जीरो। एक ऐसा केस है जब ये जो लेफ्ट है moving with the constant velocity, अब वेलोसिटी में चेंज नहीं हो रहा, एक्सेलरेशन क्या होती है? The rate of change of velocity, तो यहाँ पर वेलोसिटी में चेंज नहीं हो रहा, तो इस केस में क्या होता है, दोनों केसेस में एक्सेलरेशन क्या है? जीरो है। नाउ स्टूडेंट्स, आगे बात करते हैं force on man due to motion of the left. जो बाहरी बल लगाया जाता है किसके द्वारा? लेफ्ट के द्वारा, वो कितना होगा? Force equal to mass into acceleration. ये है Newton second law of motion. तो मास तो कैपिटल एम है लेकिन एक्सेलरेशन जीरो है, तो फोर्स कितनी है? That is zero. That means जो रिएक्शन है, मीन्स जो वेइंग मशीन एंडरसन का वेट मेजर कर रही है वो उतना ही होगा जितना उसका एक्चुअल में है, जितना क्या है एक्चुअल में है। There is no change in the weight of Anderson. तो जो एपरेंट वेट है वो इक्वल टू है जितना reaction, means mass into gravity plus क्या है, ये क्या है, जो बाहरी बल था वो क्या है, जीरो है। बिकॉज लेफ्ट इज, या तो वो क्या है विराम अवस्था में है, तो सेकंड क्या था, मूव करती है विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी दोनों केसेस में, एक्सेलरेशन क्या है, जीरो है, उसी के कारण और कोई बल नहीं लगता। तो जब लेफ्ट विराम अवस्था में होगी और जहाँ फिर विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी में होगी, तो जो पर्सन है इस केस में एंडरसन है, वेइंग मशीन उतना ही वेट मेजर करती है जितना एक्चुअल में है। तो इससे क्या है, एपरेंट वेट भी उतना ही होगा जब left moving with uniform velocity और remains stationary, means remains at rest. तो दोनों केसेस में जो एपरेंट वेट है वो उतना ही है जितना रियल वेट होगा। आइए आगे एक और केस डिस्कस करते हैं, जब ये जो लेफ्ट है ऊपर को जा रही है, इसकी जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो रही है, that means जो लेफ्ट का मोशन है that is the accelerated motion. आइए अब देखते हैं उस केस में एंडरसन का वेट क्या होता है, means apparent weight of the Anderson when the left is moving with acceleration in upward direction. Now, student, I am, uh, discussing the second case when the left is, uh, moving, uh, with an acceleration A in upward direction. अब सेकंड केस में क्या है, एंडरसन वेइंग मशीन के ऊपर खड़ा है, वेइंग मशीन कहाँ पड़ी है, इन द लेफ्ट, लेफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है, तो जो इसकी वेलोसिटी है वो बढ़ रही है, मीन्स मोशन इज एक्सेलरेटेड। तो स्टूडेंट सबसे पहले force on the man due to the reaction from the weighing machine. अब जो वेइंग मशीन है वो कितना रिएक्शन प्रोड्यूस करती है, equal to mass into gravity upward direction. आगे एक्सेलरेशन मान लेते हैं ए एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होती है when the left is going upward, ऊपर की दिशा को लेफ्ट जा रही है। आगे student according to Newton second law of motion, अब फोर्स कितनी होगी, न्यूटन सेकंड लॉ के according force equal to mass of the Anderson and acceleration, इतनी प्रोड्यूस होती है mass into acceleration. Now student अब force on man due to the motion of the left, एक तो जे बल है, दूसरा कौन सा बल लग रहा है? दूसरा बल लग रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में due to the reaction of the weighing machine. अब दोनों बल क्या है, ऊपर की तरफ है, मीन्स जो नेट रिएक्शन है, net reaction of the weighing machine अब ये कितनी होगी, दोनों बल को हम ऐड कर देते हैं, R dash equal to M G plus M A, दोनों बल ऊपर की तरफ हैं। तो apparent weight of the man, अब जो एंडरसन है उसका जो वेट है वो कितना होगा, R dash equal to M को मैंने कॉमन कर लिया, G acceleration due to gravity and acceleration of the Anderson, means जितनी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होती है, एंडरसन क्या है, लेफ्ट में खड़ा है, लेफ्ट की क्या है वेलोसिटी बढ़ रही है, उसकी एक्सेलरेशन उतनी है जितनी एंडरसन की है। एंडरसन क्या है, लेफ्ट में ही है, खड़ा है, तो वो भी मूव करता है। Means apparent weight of the man, इस केस में Anderson multiply by gravity, acceleration due to gravity plus A. तो हम किस नतीजे पर पहुंचते हैं, जो रिजल्ट है, जब लेफ्ट ऊपर की दिशा में जाती है and the motion is accelerated, तो एपरेंट वेट है वो बढ़ जाता है, एपरेंट वेट ज़्यादा होगा देन द एक्चुअल वेट। तो इस केस में एंडरसन का जो भी वेट होगा एक्चुअल में, बट when जब वो ऊपर को जाता है लेफ्ट में, उसका वेट ज़्यादा होगा, एपरेंट वेट ज़्यादा होगा देन द एक्चुअल वेट। आइए अब आगे का लास्ट केस डिस्कस कर लेते हैं, जब लेफ्ट नीचे को आती है having acceleration a. Third case की बात कर लेते हैं, when the left is moving with an acceleration a in downward direction. अब लेफ्ट नीचे को आ रही है, उसकी वेलोसिटी क्या है, बढ़ रही है, मीन्स मोशन क्या है, एक्सेलरेटेड मोशन। नाउ स्टूडेंट इस केस में हम देखते हैं एंडरसन का जो वेट है वो क्या आता है। तो सबसे पहले force on the man means Anderson due to reaction from the weighing machine. अब जो वेइंग मशीन है वो तो क्या है, रिएक्शन प्रोड्यूस करती है, अपवर्ड डायरेक्शन में, that means reaction R equal to M G upward direction. एक तो ये बल हो गया। अब एक्सेलरेशन कितनी प्रोड्यूस होती है? ए नीचे को। Force on man due to motion of the left कितना होगा? Mass into acceleration. अब स्टूडेंट ये जो बल है ये नीचे को है, डाउनवर्ड, ये डाउनवर्ड है, एक बल ऊपर को है due to the reaction of the weighing machine, दूसरा बल due to Newton second law of motion, ये बल क्या है, नीचे को है ये। तो net reaction of the weighing machine ये कितनी होगी? Means M G minus M A. तो apparent weight of the man R dash mass G minus A. तो स्टूडेंट इस केस में हम क्या देखते हैं, जो एपरेंट वेट है किसका, एंडरसन का, वो कम होगा, वो क्या होगा, कम होगा than the actual weight when the left is moving downward direction having some acceleration. तो आइए इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल को डिस्कस कर लेते हैं। So students in the next numerical statement में क्या दिया गया है, this numerical based on Newton third law of motion. Figure shows two bodies A and B. Two bodies हैं, एक का नेम है ए, दूसरी का बी। अब दोनों का मास कितना है, 2.5 केजी, बी का कितना है, 2.8 kilogram. Suspended from a rigid support, ये एक रिजिड सपोर्ट से क्या है, कठोर सपोर्ट के साथ बाइंड है। किनके द्वारा? Support by two inextensible wires each of length 1.8 metre. तो जो वायर हैं वो इनएक्सटेंसिबल हैं, मीन्स जब उन पर बल लगता है उनकी लेंथ में नथिंग चेंज, कोई भी चेंज नहीं होती। टू वायर्स हैं, एक ये वायर है, दूसरी क्या है, ये वायर है। आगे दोनों वायर की जो लंबाई है वो कितनी है, that is a 1.8 metre. आगे की बात कर लेते हैं।
The lower wire is of mass 1.5 kilogram per metre. अब इसका क्या मीनिंग है? मीन्स यदि हम लोअर वायर की नीचे वाली तार की बात करें तो एक मीटर में कितना मास है, दैट इज 1.5 किलोग्राम एक मीटर में। आगे, while the upper wire is of a negligible mass, तो जो ऊपर की तार है उसका मास क्या है, बहुत ही कम, इसे हम नेग्लेक्ट कर देंगे, छोड़ देंगे। आगे, if the whole system moves in upward direction with an acceleration of 2 metre per second square, find the tension. तो यदि ये जो सिस्टम अब बना है ये ऊपर की दिशा में एक्सेलरेट हो रहा है, एक्सेलरेट कित-, एक्सेलरेशन कितनी है, दैट इज 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो हमने टेंशन फाइंड करनी है किन में, at the mid point P of the upper wire. तो जो अपर वायर है, ऊपर की वायर है, उसका जो बीच का बिंदु है मीन्स मिड पॉइंट, वहाँ पर टेंशन कितनी होगी। एक तो हमने ये फाइंड करनी है टेंशन, दूसरा at the mid point Q of the lower wire, तो जो नीचे की वायर है उसका जो मिड पॉइंट से क्यू, यहाँ पर टेंशन कितनी होगी। तो आइए इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लेते हैं। Students, when a mass capital M suspended with a wire moves in upward direction with an acceleration a, the tension in the wire is given by. तो हमने क्या ऑब्जर्व किया था इन न्यूटन थर्ड लॉ की एप्लीकेशन में, जब मास ऊपर को जाता है and having some acceleration, weight क्या है, बल क्या है, ड्यू टू द वेट वो नीचे को है, रिएक्शन क्या होती है ऊपर को, तो टेंशन किसके इक्वल होती है, इक्वल टू द रिएक्शन। अब रिएक्शन कितनी है, that is capital M acceleration due to gravity plus acceleration of the mass. आइए अब सिस्टम की बात कर लेते हैं। Tension at the mid point P of upper wire, ये जो ऊपर की तार है इसके मिड पॉइंट पर टेंशन कितनी होगी।
For point P effective suspended mass कितना है? पॉइंट पी के लिए जो हमने मास लटकाया है वो कितना है, इफेक्टिव जिसका प्रभाव है इस वायर पर, वो कितना है? Capital M mass of body A mass of body B plus mass of lower wire. ऊपर की जो वायर थी उसका मास क्या था? नेग्लिजिबल था, लेकिन नीचे का जो वायर है उसका मास कितना है? 1.5 किलोग्राम प्रति मीटर। एक मीटर में 1.5 किलोग्राम मास है जो नीचे की वायर है। तो आइए मास को कैलकुलेट कर लेते हैं। Mass of body A that is 2.5 kilogram plus mass of body B कितना है? 2.8 kilogram plus mass of lower wire. अब ये कैसे कैलकुलेट करेंगे? एक मीटर में, एक मीटर में कितना मास है? 1.5 किलोग्राम। 1.8 मीटर में कितना होगा? 1.5 मल्टीप्लाई बाय 1.8, तो मल्टीप्लाई कर देंगे, मीन्स 1.5 मल्टीप्लाई विद जो वायर की लंबाई है, लेंथ है, कितनी है? 1.8। तो इफेक्टिव मास दैट इज ये बन जाता है 25 over 10, 28 over 10 plus ये कितना है, इसे सॉल्व कर लेते हैं। 1.5 दैट इज 15 ओवर 10, 18 ओवर 10, तो ये कैंसल, अ, 5 के साथ एंड दिस कैंसल 18 को 2 कैंसल कर देता है, दैट इज 27 ओवर 10, तो 10 एलसीएम बन जाता है। अब इनको ऐड कर लेते हैं, 25 plus 28 plus 27, 18, uh, 13 plus 7 that is 22 carry 2 4 6 8, 80। तो इफेक्टिव मास एम के, एम कितना है, 0 के साथ 0 cancel, M equal to 8 kilogram. ये रहा इफेक्टिव मास। अब Tension at point P वो कितनी होगी? इफेक्टिव मास जो हमने फाइंड किया है, acceleration due to gravity and acceleration of the system. अब effective mass that is 8 kilogram, acceleration due to gravity हमें जी इस न्यूमेरिकल में 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर रिकमेंड की गई थी, तो मैंने 10 लिख लिया, प्लस सिस्टम की acceleration upward that is 2 metre per second square, 8 multiply by 12, तो ये बन जाता है 96, 96 न्यूटन। 96 न्यूटन बिंदु P पर हमने टेंशन को फाइंड कर लिया है। Now student अब बात कर लेते हैं पॉइंट Q पर टेंशन कितनी होगी, तो आइए इसे फाइंड कर लेते हैं। अब मैं फाइंड करने जा रहा हूं tension at the mid point Q of the lower wire. अब स्टूडेंट हमने टेंशन इस बिंदु पर, मीन्स जो नीचे की तार है उसका जो बीच का बिंदु है उस पर टेंशन फाइंड करनी है। तो पॉइंट Q के लिए इफेक्टिव मास कितना होगा? एक तो मास है बॉडी B का, दूसरा मास कौन सा है? ये जो आधी लंबाई है वायर की, इसका mass. Effective mass M equal to mass of body B plus mass of half length of the lower wire. तो मास ऑफ बॉडी B कितना है? That is 2.8 kilogram plus mass of half length of the lower wire, half length that is 1.8 over 2। एक मीटर में कितना मास है? 1.5 केजी। हाफ लेंथ में कितना होगा? 1.8 ओवर 2। तो आइए इसे सॉल्व कर लेते हैं। 2.8 प्लस डेसिमल को मैं रिमूव करने जा रहा हूं, 10 मल्टीप्लाई बाय 2, 15 ओवर 10। तो अब ये टू एट को 18 को कैंसिल कर देता है। नाउ 15 multiply by 9, 4 carry 13, that means 2.8 plus 135 over 100। तो ये बन जाता है m equal to 2.8 plus 1.35। तो अब 2.8 प्लस 1.35, ये कितना है 5 11, m equal to 4.15 kilogram effective mass है बिंदु Q के लिए। अब टेंशन कितनी होगी, that is T Q। मास कितना है 4.15 in bracket 10 plus 2 means 4.15 multiply by 12। इसे मैंने सॉल्व किया, that means 49.8 Newton है जो वो क्या है, टेंशन बन जाती है। तो आइए आगे का न्यूमेरिकल डिस्कस कर लेते हैं।
In the next numerical a force of 16 newton, कितना बल है 16 newton acts on a ball. Ball पर ये बल लगाया जाता है, बॉल का मास कितना दिया गया है m equal to 80 ग्राम। अब इसे किलोग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं, 1000 के साथ डिवाइड कर दिया मैंने 0.08 किलोग्राम। इसके आगे समय कितना था जब बल एक्ट करता है on the ball, 1 micro second means 10 raise to power minus six second. तो हमने एक्सेलरेशन एंड इम्पल्स को फाइंड करना है। एक्सेलरेशन कैसे फाइंड करेंगे student? According to Newton second law of motion, force किसके इक्वल होती है? Mass into acceleration. अब फोर्स कितनी है? 16 न्यूटन। मास कितना दिया गया हमें? 0.08 किलोग्राम। एक्सेलरेशन ये रही। एक्सेलरेशन आप फाइंड कर लेते हैं, 16 ओवर 0.08, डेसिमल को मैं रिमूव कर देता हूं तो ये बन जाता है 16 ओवर 8 मल्टीप्लाई बाय 100। तो ये 2 के साथ cancel, acceleration 200 metre पर सेकंड स्क्वायर ये रहा एक्सेलरेशन हमारे पास।
अब इम्पल्स क्या होता है? इम्पल्स इक्वल टू बल कितने समय के लिए लगा, इसकी मल्टीप्लिकेशन होती है। तो इम्पल्स क्या है, force कितना है, दैट इज सिक्सटीन न्यूटन, समय कितना है, ten raise to power minus six. तो इम्पल्स हमारे पास है sixteen into ten raise to power minus six newton second. तो ये थे numerical based on Newton third law of motion as well as on Newton second law of motion and impulse के रिलेटेड। तो in the coming video few numerical remaining है, उनको डिस्कस किया जाएगा and some short answer type question discuss किए जाएंगे। इसके पश्चात स्टूडेंट्स मैं नेक्स्ट चैप्टर, इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो फ्रैक्शन, उसे स्टार्ट करने जा रहा हूं। यदि इन क्वेश्चंस में, न्यूमेरिकल्स में any problem, you can ask me in the comment box. Thank you so much for watching.